रेलवे की तरफ से एक नई सुपरफास्ट ट्रेन का संचालन शुरू किया जाना है, जो कि महज छः घंटे में हावड़ा का सफर तय कराएगी। इस वीडियो के माध्यम से हम बात करेंगे नई ट्रेन के डिटेल्स के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं आज का यह लेटेस्ट वीडियो अपडेट। उससे पहले हमारे चैनल को नहीं किया है सब्सक्राइब तो कर लें सब्सक्राइब। पश्चिम बंगाल में रहने वाले श्रद्धालुओं को अब महज छः घंटे में ही यहाँ आने के लिए सफ़र तय करने का मौका मिलेगा। इसके लिए रेलवे की तरफ से एक नई सुपरफास्ट ट्रेन का शुभारंभ किया जाना है और सब कुछ ठीक रहा तो मई में ही इस ट्रेन का संचालन शुरू कर दिया जाएगा। इस सेमी हाई स्पीड ट्रेन यानी कि वंदे भारत ट्रेन को लॉन्च करने की योजना बनाई गई है और यह ट्रेन सप्ताह में तीन दिन चलाई जाएगी। सोमवार, शुक्रवार और शनिवार को यह ट्रेन चलेगी, जो कि अब तक के कई यात्रियों की यह एक पसंदीदा ट्रेनों में से एक है। यह ट्रेन पुरी रेलवे स्टेशन से हावड़ा के बीच चलेगी। दोनों ही दिशाओं में इस ट्रेन का संचालन देखने को मिलेगा। कोलकाता से सिर्फ साढ़े छः घंटे में इस ट्रेन का सफ़र पूरा हो पाएगा और ऐसे में इंतजार की घड़ियां जल्द अब खत्म होने वाली है। रेलवे सूत्रों के अनुसार हावड़ा पुरी Vande Bharat express train मई से शुरू हो सकती है और रेलवे ने ट्रेन के ट्रायल रन की तारीख का भी ऐलान कर दिया है। इसके साथ ही अगर सब कुछ ठीक रहा तो मई से कम समय में इस ट्रेन के माध्यम से सफर तय हो पाएगा। ट्रायल रन के दौरान हावड़ा से यह ट्रेन सुबह छह बजकर दस मिनट पर रवाना होगी। इसके साथ ही यह ट्रेन बारह बजकर पैंतीस मिनट पर पुरी रेलवे स्टेशन पहुंचेगी या फिर ट्रेन दूसरी दिशा में पुरी से दोपहर एक बजकर पचास मिनट पर रवाना होगी और रात आठ बजकर तीस मिनट पर हावड़ा रेलवे स्टेशन पहुंचेगी। ऐसे में यह ट्रेन भुवनेश्वर, कटक और खड़गपुर में रुकेगी और करीब 130 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से ट्रेन का संचालन किया जाएगा। तो यह था आज का लेटेस्ट वीडियो अपडेट। यह वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में बताएं, इस वीडियो को शेयर करें और साथ ही नई ट्रेनों के अपडेट के लिए हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें।